सुप्रभात। स्वागत है आप सबका आज की क्लास में। बच्चों, आज हम इस क्लास में हिंदी सेकेंड के पाठ छः प्रत्यय पर चर्चा करेंगे। इस पाठ में प्रत्ययों द्वारा शब्दों की रचना की जानकारी प्राप्त करेंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि हमारा जो पांचवा पाठ था, वह था उपसर्ग। और उस पाठ में हमने शब्दों द्वारा उपसर्गों की रचना कैसे की जाती है, इसका अध्ययन किया था। और इस पाठ में हमें प्रत्ययों की रचना पढ़ना है शब्दों के आधार पर। मतलब प्रत्ययों द्वारा शब्दों की रचना कैसे की जाती है, इसकी जानकारी प्राप्त करना है। तो सबसे पहले हम आपको एक बार याद दिला देते हैं उपसर्ग की परिभाषा। इसी के साथ आज हम इस पाठ का शुरुआत करेंगे। उपसर्ग क्या था? तो उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्द के प्रारंभ में लगते हैं। हमने आपको उपसर्ग का परिभाषा से इस पाठ का शुरुआत इसलिए किया है कि उपसर्ग और जो प्रत्यय प्रत्यय होते हैं लगभग एक समान ही होते हैं। फर्क इतना है कि जो उपसर्ग होते हैं वो किसी शब्द के प्रारंभ में लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वो अंत में लगते हैं। तो उपसर्ग उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के प्रारंभ में लग करके उसके अर्थ को बदल देते हैं। अब आइए प्रत्यय पर चर्चा करते हैं। शब्दों द्वारा शब्द रचना प्रत्ययों द्वारा। तो बच्चों उपसर्गों की तरह प्रत्यय भी भाषा की लघुत्तम अर्थवान इकाइयाँ हैं। अर्थात जिस प्रकार से उपसर्ग होता है उसका कोई ना कोई अर्थ होता है, इसी प्रकार से प्रत्यय भी होते हैं और प्रत्ययों का भी कोई ना कोई निश्चित अर्थ होता है। जो शब्द के अंत में लगकर नए शब्द बनाते हैं वे प्रत्यय होते हैं। जैसे राष्ट्र धन ईय, राष्ट्रीय। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर राष्ट्र एक शब्द है, उसमें ईय जो शब्द के अंत में लगा हुआ है और एक नया शब्द बना रहा है राष्ट्रीय। गुण धनवान, गुण एक शब्द है और एक वान है, एक नया शब्द बना गुणवान। वान जो है वह क्या है? वह है प्रत्यय और गुण एक शब्द है। दोनों को मिलाकर के जो नया शब्द प्राप्त हुआ है वह है गुणवान। इसी प्रकार चोर धन ई, चोरी, शेर धन नी, शेरनी आदि।
तो बच्चों, स्पष्ट हो गया होगा आपको कि जो प्रत्यय होते हैं वह किसी शब्द के अंत में लग करके उसके अर्थ में परिवर्तित कर देते हैं। अर्थात जो नया शब्द प्राप्त होता है वह अर्थ वाला होता है, दूसरा अर्थ देता है। प्रत्यय शब्द नहीं है बल्कि शब्दों के छोटे छोटे अंश हैं। शब्दों की तरह इनका भी कोई ना कोई अर्थ होता है। जिस प्रकार से किसी शब्द का कोई अर्थ निश्चित होता है, उसी प्रकार से जो प्रत्यय होते हैं उनका भी कोई ना कोई सार्थक अर्थ होता है। ये शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वह शब्द के अंत में जुड़ते हैं और कोई नया अर्थ देते हैं। भाषा में इनका भी प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं हो सकता। जिस प्रकार से उपसर्ग जो थे उनका भी भाषा में स्वतंत्र रूप से उपयोग नहीं हो सकता था, इसी प्रकार से प्रत्यय भी होते हैं जिनका स्वतंत्र रूप से उपयोग नहीं होता है भाषा में। अब तो आपको स्पष्ट हो गया कि प्रत्यय और उपसर्ग में अंतर क्या होता है, प्रत्यय क्या है और उपसर्ग क्या है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रत्यय के प्रकार। तो बच्चों, प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं। एक होता है कृत प्रत्यय और दूसरा होता है तद्धित प्रत्यय। जो कृत प्रत्यय होता है वह किसी क्रिया या धातु के साथ जुड़ करके शब्द की रचना करता है और जो तद्धित प्रत्यय होता है वह क्रिया के अलावा अन्य शब्दों में जुड़ करके जैसे संज्ञा, विशेषण और सर्वनाम में जुड़ता है। जो कृत प्रत्यय होता है वह क्रिया या धातु में जुड़ता है और जो तद्धित प्रत्यय होता है वह संज्ञा, विशेषण या अव्यय में जुड़ता है। आप उदाहरण के साथ देखेंगे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। तो आइए हम सबसे पहले चर्चा करते हैं कृत प्रत्यय पर। कृत प्रत्यय या क्रिया रूपों में लगने वाला प्रत्यय, मतलब जो कृत प्रत्यय होता है वह क्रिया रूप में ही लगता है। वे प्रत्यय जो क्रिया या धातु रूप के साथ जुड़कर संज्ञा, विशेषण आदि नए शब्दों की रचना करते हैं वे कृत प्रत्यय कहलाते हैं। मतलब जो क्रिया या धातु क्रिया या धातु के साथ जुड़ते हैं और संज्ञा, सर्व विशेषण, संज्ञा या तो वो देते हैं जो नया शब्द बनता है उनसे, या तो वो संज्ञा बनता है या विशेषण। उदाहरण देखेंगे, जैसे पढ़ना, पढ़ना क्रिया है, लिखना, बुनना, पीना, खाना, हंसना, रोना, ये सब क्या है? ये सब क्रियाएँ हैं। और जो प्रत्यय है, आई, अक्कड़, ऊ, हार, ये सब क्या है? प्रत्यय हैं। अब ये प्रत्यय दोनों आ, मतलब शब्द, क्रिया और प्रत्यय जब दोनों जुड़ेंगे तो एक नए शब्द का निर्माण करेंगे। जैसे पढ़, पढ़ में अगर हम आई प्रत्यय जोड़ते हैं तो क्या बनता है? पढ़ाई। लिख मतलब लिखना क्रिया है, अगर उसमें हम आई प्रत्यय जोड़ते हैं तो बनता है लिखाई। ऐसे बुनना, बुन में अगर आई जोड़ते हैं तो बुनना। दूसरा आप देखेंगे ऐसे ही बना है पीना, भूलना, घूमना। अगर इन सब में अक्कड़ जुड़ता है तो प्रत्यय तो ये इस प्रकार से होते हैं। जैसे पीना में अगर अक्कड़ जुड़ता है तो पियक्कड़, भूलना में भुलक्कड़ और घूमना में घुमक्कड़। कमाना में खाना और उड़ना, इसमें ऊ जुड़ जाएगा तो हो जाएगा कमाऊ, खाऊ, उड़ाऊ। गाना और लड़ना में अगर ऐया या वैया जुड़ जाएगा तो हो जाएगा गवैया, लड़ैया। खाना और गाना में ना जुड़ जाएगा तो खा और गा में ना जुड़ जाएगा तो खाना और गाना हो जाएगा। खेल और बीच में औना जुड़ जाएगा तो खिलौना, बिछौना। चाटना, बेलना, सूंघना, ये हैं क्या क्रियाएँ हैं। अगर चाट, बेल और सूंघ में नी जुड़ जाए तो चटनी, बेलनी, सूंघनी। दिखा, पैर मतलब दिखाना और पैरना, अगर इन दोनों में वनी जुड़ जाए तो दिखावनी, पैरावनी। उड़, मिल, उठ, अगर इन सब में आन जुड़ जाए तो उड़ान, मिलान, उठान। मिला, सजा, अगर इसमें आवट जुड़ जाए तो मिलावट, सजावट। बोल और हंस, इसमें अगर आई ई जुड़ जाए तो बोली और हँसी। अब आप कैसे पहचानेंगे कि इसमें कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? जैसे मान लीजिए आपको कुछ शब्द दे दिए जाते हैं, अगर उसमें आपको शब्द अलग, क्रिया अलग, आप अभी क्रिया प्रत्यय पढ़ रहे हैं तो आपको मान लीजिए कुछ शब्द दे दिए जाए जो क्रियाएँ हैं, अगर उसमें से आपको प्रत्यय और क्रियाएँ अलग करनी है तो आप कैसे करेंगे? जैसे मान लीजिए आप पढ़ाई, लिखाई, बुनाई, इसमें आपको प्रत्यय और क्रिया जो है वो अलग-अलग करनी है।
तो आप कैसे अलग करेंगे? जैसे आप पढ़ाई, जब आप जानते रहेंगे कि आई, अक्कड़, ऊ, हार, अय्या, वैया, औना, नी आदि ये क्या होते हैं, ये प्रत्यय होते हैं। तो आपको बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं होगी बताने में कि इसमें कौन सा प्रत्यय है। आपने पढ़ा पढ़ाई, लिखाई और बुनाई। इसमें अगर आपको प्रत्यय बताना है तो आपको पता है कि जो प्रत्यय होते हैं वह किसी शब्द के अंत में लगकर लगते हैं। तो पढ़ाई क्या रहा? पढ़ाई आई आ रहा है, लिखाई आई आ रहा है और बुनाई आई आता है। आपको पता है कि आई कोई प्रत्यय होता है, तब आप तुरंत बता देंगे कि पढ़ाई, लिखाई और बुनाई में आई प्रत्यय है। ऐसे अगर दिया है शब्द भुलक्कड़ और घुमक्कड़, ये क्या है? क्या है? और इसमें आपको प्रत्यय और जो क्रिया है वो अलग अलग करना है। अगर आपको प्रत्यय, आपको पता है कि अक्कड़ कोई प्रत्यय होता है तो आप तुरंत बता देंगे कि भुलक्कड़ या पियक्कड़, अक्कड़, पियक्कड़, अक्कड़ आ रहा तुरंत, तो आपको तुरंत स्पष्ट हो जाएगा कि इसमें अक्कड़ क्या है, प्रत्यय है। और ये की धातु से किससे बना है? पीने से बना है। पीना, भूलना और घूमना, इन सबसे बना है। तो पीना, भूलना और घूमना ये क्या हो जाएँगी? क्रियाएँ हो जाएँगी। ऐसे ही कमाऊ, खाऊ और उड़ाऊ दिया है। आपको यदि पता है कि ऊ जो होता है वह प्रत्यय होता है तो आप तुरंत बता देंगे पढ़ करके कमाऊ, ऊ इसमें, खाऊ में ऊ और उड़ाऊ में ऊ प्रत्यय है। और कमाना, खाना और उड़ाना क्या है, ये सब क्रियाएँ हैं। क्रिया वही होती है जिसमें किसी कार्य का करना या होना पता चलता है, तो आप तुरंत बता देंगे कि इस शब्द में ये प्रत्यय है और ये क्रियाएँ हैं। तो बच्चों, आपने पढ़ लिया कृत प्रत्यय, जो क्रिया रूप में, क्रिया रूपों में लगते हैं और नए शब्द का निर्माण करते हैं। दूसरा जो प्रत्यय का प्रकार होता है वह होता है तद्धित प्रत्यय। और तद्धित जो प्रत्यय होता है वह संज्ञा या विशेषण अव्यय में लगता है। तो आइए अब हम दूसरा प्रत्यय तद्धित प्रत्यय का अध्ययन करते हैं।
तद्धित प्रत्यय वे प्रत्यय होते हैं जो क्रिया के अलावा अन्य शब्दों में लगते हैं। जैसे क्रिया वाला तो आपने पढ़ ही लिया, क्रिया के अलावा भी कुछ शब्द होते हैं जिसमें लगते हैं, जैसे संज्ञा, विशेषण, अव्यय आदि में लगते हैं। प्रायः संज्ञा या विशेषण बनाते हैं। तो जब संज्ञा या विशेषण में लगेंगे तो वह संज्ञा और विशेषण ही बनाएँगे, तद्धित प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे पहला आप पढ़ेंगे संज्ञा से, संज्ञा से संज्ञा कैसे बनते हैं, और विशेषण से संज्ञा दूसरा पढ़ेंगे, तीसरा पढ़ेंगे संज्ञा से विशेषण। मतलब तद्धित प्रत्ययों में जब संज्ञा लगता है तो संज्ञा कैसे बनती है, जब तद्धित प्रत्ययों में विशेषण लगता है मतलब विशेषण से बनता है तो संज्ञा क्या होता है, और संज्ञा जब बनता है तो उसका विशेषण क्या होता है। पहला है संज्ञा से संज्ञा। सबसे पहले आप उदाहरण देखेंगे। उदाहरण में दिया है डिबिया, खटिया, बिटिया, और इसमें प्रत्यय क्या है? डिबिया या, खटिया या और बिटिया या, इन तीनों में क्रमशः या प्रत्यय है। दूसरा है लुहार, सुनार, इसमें क्या आ रहा? आर, आर, तीन दोनों में आर आ रहा है तो इसमें आर प्रत्यय है। बचपन, लड़कपन, इन सब में क्या है? पन, तो पन प्रत्यय है। मुखड़ा, दुखड़ा, इसमें ड़ा प्रत्यय है। बुढ़ापा, पूजापा, इसमें आपा प्रत्यय है। देवरानी, नौकरानी, इसमें आनी और पंडिताइन, चौधराइन, आइन। अब आपको पता चल गया बच्चों की इन जो भी उदाहरण दिए गए हैं इनमें क्रमशः कौन-कौन से प्रत्यय हैं। तो ईया में, ईया में जो जुड़ा है वह प्रत्यय और उससे जो शब्द निर्माण हुआ है डिबिया, खटिया और बिटिया। इसी प्रकार से जो भी प्रत्यय दिया है आर, पन, रा, आपा, आनी, आनी, इन सबों से एक नए शब्द का निर्माण हुआ है। उदाहरण अब देखेंगे ई प्रत्यय है, ई में चोरी लगा है तो क्या बना है? चोरी, खेती, पहाड़ी। पा में बुढ़ापा, मोटापा। ता में और त्व में मानवता, मनुष्यत्व। वान में धनवान, गाड़ीवान, कार में का, कलाकार, पत्रकार, हारा में लकड़हारा, पालनहारा। अब आपको पता है कि जो तद्धित प्रत्यय होते हैं वह संज्ञा या विशेषण में लगते हैं और संज्ञा या विशेषण के ही बनाते हैं। शब्द जो बनाते हैं वो संज्ञा बनता है या विशेषण बनता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं जो बुढ़ापा और मोटापा, ये क्या है? ये विशेषण है। कलाकार, पत्रकार, लकड़हारा और पालनहारा, ये सब क्या है? ये सब संज्ञाएं हैं।
तो जो प्रद्वित प्रत्यय होता है वह संज्ञा या सर्वनाम या अव्यय में लगता है और उन्हीं से संज्ञा या विशेषण बनता है। दूसरा, विशेषण से संज्ञा। विशेषण विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए उसी को तो विशेषण कहते हैं। ता और आस, ये क्या है? ये है प्रत्यय। ता लगा करके, ता प्रत्यय से हमने कोई शब्द बनाया, एक बनाया, विशेषण बना सुंदरता, योग्यता और महत्ता। मिठास, खटास, ये सब क्या है? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बता रहे हैं, तो ये विशेषण हो गए। ई और आई, ई से क्या बना? गरीबी, अमीरी, बीमारी, आई से अच्छाई, बुराई, महंगाई। ये रहा आपका विशेषण से संज्ञा बनाने वाले तद्धित प्रत्यय। तीसरा, संज्ञा से विशेषण। अब जो संज्ञा दिया रहेगा उससे विशेषण बनेगा। आ, भूखा, प्यासा, आ, ठंडा, आ, इन तीनों में कौन सा विशेष प्रत्यय है? आ प्रत्यय है। जहरीला, ईला, शर्मीला, ईला और बर्फीला, ईला, इन तीनों में क्रमशः ईला प्रत्यय है। धार्मिक, पौराणिक, ऐतिहासिक, इक इक इक, इन तीनों के अंत में आ रहा है इक, इसलिए इन तीनों में एक प्रत्यय है। अब इनसे, इन संज्ञाओं से विशेषण, विशेषण बंगाली, पंजाबी, जापानी, गुलाबी, ऊनी, इन तीनों में ई ई प्रत्यय लगा हुआ है। रंगीन इन, नमकीन इन, शौकीन इन, इन तीनों में क्रमशः इन प्रत्यय लगते हैं। चचेरा, ममेरा, फुफेरा, एरा, इन सब में एरा प्रत्यय है जो किस शब्द के प्रारंभ में लगा है। देख रहे हैं आप, ये सब क्या है? बंगाली, पंजाबी, गुलाबी, ऊनी, ये सभी में तीनों में चार में ई प्रत्यय है। तो बच्चों पता चल गया कि आपको कि अगर आपको कोई शब्द दिया है, वो संज्ञा है, सर्वनाम है या क्रिया है, इन तीनों में से आपको अगर प्रत्यय निर्धारित करना है और शब्द अलग-अलग करना है तो कैसे करेंगे? सो सबसे पहले आप उस शब्द को पढ़ेंगे, एक दो बार पढ़ेंगे। इसके बाद से आपको पुनः जो उच्चारण आप करेंगे और वह उच्चारण जो अंत में आएगा, शब्द के अंत में, वही आपका प्रत्यय होगा। जैसे बंगाली, ई आ रहा है तो ई आपका प्रत्यय है और बंगाल, बंगाल से ये बना है तो बंगाल शब्द हो जाएगा और ई प्रत्यय हो जाएगा।
अब हम चर्चा करेंगे कुछ आगत शब्द या विदेशी शब्द। कुछ आगत शब्द। आगत शब्द आपने पढ़ा है कि आगत क्या होता है? तो आगत वे शब्द होते हैं जो दूसरी भाषाओं से हिंदी भाषा में आ गए हैं, उन्हें आगत शब्द कहते हैं। और कुछ विदेशी शब्द भी हैं तो उनका प्रत्यय और वे शब्द हम पढ़ेंगे। जैसे आना, नाक, दार, बाज, मंद और गर, ये सभी क्या हैं? प्रत्यय हैं। और इनसे जो शब्द बनेंगे क्रमशः साल, खतरा, दुकान, धोखा, अक्ल, जादू, ये सभी शब्द हैं। अब इन शब्दों और प्रत्ययों को एक साथ अगर हम मिला करके बनाते हैं तो हमें एक नए शब्द निर्मित मिलेंगे। जैसे साल और आना, क्या हो जाएगा? सालाना। खतरा नाक, खतरनाक। दुकानदार दुकानदार। धोखाबाज, धोखेबाज। अक्लमंद अक्लमंद। जादूगर जादूगर। आप देख रहे हैं कि कुछ शब्द हैं और प्रत्यय हैं। इन दोनों को जब हमने मिलाया तो एक नए शब्द का निर्माण हुआ। और आपको पता भी है कि प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द में जुड़ करके नए शब्द का निर्माण करते हैं। ऐसे ही शब्द बना है मेहनत, तो मेहनताना हो जाएगा। शर्म, शर्मनाक हो जाएगा। मकान, मकानदार हो जाएगा। पतंग, पतंगबाज हो जाएगा। मतलब आप इन्हीं शब्दों जैसे बाज से क्या क्या बना? धोखेबाज और पतंगबाज। मंद से अक्लमंद, दौलतमंद। गर से जादूगर और सौदागर। रोज, रोजाना। दर्द, दर्दनाक। ईमान, ईमानदार। चाल, चालबाज। जरूरत, जरूरतमंद। बाजी और बाजीगर। मतलब आपको एक प्रत्यय, सबसे पहला प्रत्यय आप देखेंगे आना है। आना से शब्द बना है सालाना, मेहनताना और रोजाना। नाक से खतरनाक, शर्मनाक, दर्दनाक। और इन तीनों में कौन सा प्रत्यय है? नाक प्रत्यय। दार प्रत्यय से देखेंगे दुकानदार, मकानदार, ईमानदार। बाज प्रत्यय से धोखेबाज, पतंगबाज, चालबाज। मंद प्रत्यय से अक्लमंद, दौलतमंद, जरूरतमंद। गर प्रत्यय से जादूगर, सौदागर और बाजीगर।
तो ये बच्चों, ये था आपका आगत शब्द और विदेशी शब्द। तो आपको अब तो स्पष्ट हो गया होगा कि हिंदी में जो प्रत्यय जो आपने प्रत्यय पढ़ा है वो कृत प्रत्यय जो था क्रिया रूपों में लगने वाला प्रत्यय, और दूसरा तद्धित प्रत्यय जो अन्य शब्दों के क्रिया के अलावा अन्य शब्दों में जो प्रत्यय लग रहे थे। अब इस पाठ के अंतर्गत जो मुख्य बिंदु आए हैं उस पर हम एक बार चर्चा करेंगे। प्रत्यय भी छोटे, प्रत्यय भी शब्दों के छोटे छोटे अंश होते हैं। इनका प्रयोग भी भाषा में स्वतंत्र रूप से नहीं किया जा सकता है। जैसे हमने बताया कि जो उपसर्ग होते हैं, जिन उपसर्ग भी उनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जा सकता है। इसी प्रकार से जो प्रत्यय होते हैं इनका भी स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं किया जाता है। शब्दों की तरह इनका भी कोई ना कोई निश्चित अर्थ होता है और जिस प्रकार से शब्दों का कोई अर्थ होता है सार्थक अर्थ, उसी प्रकार से प्रत्ययों का भी कोई ना कोई अर्थ होता है। प्रत्यय शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं और आपने पढ़ा अभी कि जो प्रत्यय होते हैं वह किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं और नए शब्द का निर्माण करते हैं। हिंदी में मुख्यतः दो प्रकार के प्रत्यय मिलते हैं, जैसे कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। आपने अभी पढ़ा भी है कि हिंदी में दो प्रत्यय होते हैं, कृत प्रत्यय जो क्रिया रूप में लगते हैं और तद्धित प्रत्यय जो संज्ञा, विशेषण और अव्यय में लगते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ यह पाठ समाप्त होता है। ओके, धन्यवाद।